Welcome friends, कैसे हैं आप सभी? I hope आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, मेरे पास एक कस्टमर इसको लेके आया है सेटअप बॉक्स को रिपेयर होने के लिए। उसने कहा सर इसमें कार्ड डाल देना। मैंने एक दो तीन जगह दिखा लिया इसका कार्ड ख़राब है। तो मैं सबसे पहले अपने तरफ से चेक कर लेता हूँ और इस कार्ड को अभी दोस्तों रिपेयर करेंगे। हम इसमें डालेंगे नहीं, इसको रिपेयर करेंगे। तो ये देखिए 220 वोल्ट हमने लाइन दी इसके अंदर। पहले मैं आपको दोस्तों वोल्टेज चेक करा के दिखा देना चाहता हूँ। कभी आप ये समझने लगे कि सर ने वोल्टेज नहीं दी, आपने सर ने वैसे झूठ पका दिया, ऐसा नहीं है। ये देखिए 212 के आसपास वोल्टेज अवेलेबल है, एसी मोड पे मीटर लगा हुआ है और इसमें कोई भी डिस्प्ले नहीं दिख रही है हमें। तो चलिए करते हैं इसको दोस्तों रिपेयर करते हैं इसे ओपन और आपको अभी कम्प्लीटली रिपेयर करके दिखाएंगे। भाई कस्टमर अब सच बोल रहा है या झूठ बोल रहा है, इसके लिए हम कंफर्म कैसे करेंगे कि इसका कार्ड ही ख़राब है सप्लाई ख़राब है? तो उसके लिए कुछ रिक्वायरमेंट होती है वोल्टेज की। तो ये सभी रिक्वायरमेंट अगर हम पहले पास कर लेंगे तो हम फाइनली डिसीजन ये ले सकते हैं कि इसका कार्ड ख़राब है या हमें सप्लाई ख़राब है। और कार्ड ख़राब है तो उसमें ख़राब क्या है, तो ये सभी चीज़ें आपको कंप्लीट करके और ओके करके दिखाएंगे, चला के दिखाएंगे, सब कुछ कंप्लीट बताएंगे। तो वीडियो को दोस्तों लास्ट तक बने रहे। कुछ सीखना चाहते हैं दोस्तों, कोई चुटमुट का काम नहीं, कुछ अच्छा सीखना चाहते हैं, कुछ अच्छा पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो को कंप्लीट देखो, अन्यथा दोस्तों आप छोड़ के जा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। नुकसान आपका है, हमारा कुछ नहीं है। हम सिखा रहे हैं तो आ, जो सीखने वाले हैं सीख के जाएंगे, वो सीख भी रहे हैं। तो अब देखिए सबसे पहले हम वोल्टेज ट्रैक करेंगे, जितनी भी ट्रैक कर लेंगे 3.3, 15 वोल्ट यानी कि 12 की जगह 15, फिर 21 की जगह 23, फिर छोड़ देंगे एक तार को ग्राउंड, अगला 3.3 का। ये सब वोल्टेज करेक्टेड है, ठीक है। डिस्प्ले को कनेक्शन को हटा के दोबारा लगा के देख लेंगे। रेगुलेटर पे देख लेते हैं 1.78 जो रेगुलेटर लगा होता है, इस कनेक्टर को निकाल करके दोबारा लगा के देख लेंगे। वैसे निकाल के लगाने की ज़रूरत नहीं है, कंफर्म हो गया कि कार्ड ख़राब है इसका, क्योंकि दोस्तों इसकी डिस्प्ले डिस्प्ले में कोई दिक्कत नहीं है। कभी आप ये समझो कि आप इसमें डिस्प्ले डिस्प्ले ख़राब है तो वो मैं अपनी भी डिस्प्ले लगा के दिखा दूंगा टेस्टिंग वाली। तो दोस्तों ये कार्ड ही ख़राब है। अब कार्ड में दोस्तों ऐसा क्या ख़राब होता है जो कि हमारा डेड पड़ जाता है, मतलब बंद हो जाता है, डेड हो गया, बिल्कुल बंद हो गया, कुछ नहीं हो सकता। बहुत से मैकेनिक ये बोल देते, लेकिन नहीं दोस्तों, वो सब ठीक हो जाता है, ठीक करने वाला चाहिए, उसमें टाइम देने वाला चाहिए, ज़्यादा नहीं 10-15 मिनट लगती हैं, इससे ज़्यादा कुछ नहीं होता। तो कार्ड को खोलेंगे, सबसे पहला मेथड आपको क्या अप्लाई करना है, आप पहले कार्ड की जांच कर लीजिए और फिर फाइनली जांच कर लीजिए। बहुत से बदल सोचते हैं कि सर ने कार्ड बदल दिया होगा, ऐसा नहीं है दोस्तों। हम करते हैं जो भी काम करते हैं जेन्युइन। तो सबसे पहले इसको धो के लाएंगे, साफ़ करके लाएंगे, क्योंकि इसकी आईसी वाईसी गंदी हो जाती हैं, काफ़ी ज़्यादा डर्टी हो जाती हैं गंदी, उस वजह से भी दिक्कत आती है। तो वॉश बेसिन के पास हम इसे लेकर आए हैं और जो आपकी दोस्तों बर्तन मांजने की जो साबुन होती है उससे ही आप इसको अच्छे से धो सकते हो। और एक आपको टूथपेस्ट वाला जो ब्रश होता है उससे धो सफ़ा करना है, ठीक है। तो यहाँ पे जितनी भी आईसी लगी हुई है, रैम आईसी, मेन आईसी और इप्रोम आईसी, इसके आसपास की जितनी भी गंदगी है ये सब साफ़ हो जाएगी। और क्रिस्टल, अगर इनके आसपास ज़्यादा गंदगी होती है तो क्या होता है, हमें नो डिस्प्ले वीडियो वीडियो की प्रॉब्लम आने लगती है, या दोस्तों कार्ड ना चलने की प्रॉब्लम आती है फाइनली। तो दोस्तों इसी कार्ड में यही समस्या आ गई है फ़िलहाल, ये बिल्कुल डेड पड़ गया। तो सबसे पहला मेथड आपको यही अप्लाई करना है। अब आप ये सोचोगे सर ऐसे धोने से तो ख़राब हो जाएगा, मैं आपको बता देना चाहता हूँ, किसी भी इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट को जब तक हम पानी में डाल करके उसमें इलेक्ट्रिक धारा प्रवाहित ना कर दें तब तक वह ख़राब नहीं होता है, ठीक है। जब हम उसमें इलेक्ट्रॉनिक मतलब इलेक्ट्रॉन बहा देंगे ना, तो हमारा इलेक्ट्रॉन क्या है वो ऋणायन धनायन का हमारा दोस्तों मिक्सअप में हो जाता है। उसमें क्या होता है, कार्बन बनने के चांस होता है, कार्बन से क्या होता है हमारा जो कंपोनेंट है वो ख़राब होने लगता है। तो इसी हिसाब से अब दोस्तों हम इसे धो रहे हैं, पहले इसे ड्राई करेंगे, सुखाएंगे, उसके बाद तब इसको चलाएंगे तो कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। ये चीज़ याद रखनी है आपको, किसी भी इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट पे ये मेथड अप्लाई करता है सब पे। तो हमने अच्छे से धो लिया, अब इसे लेके चलते हैं शॉप पे। तो ये देखिए दोस्तों धो के ले आए हैं, कार्ड वही है, अभी मैं आपको फाइनली दिखा भी दूंगा, कभी बहुत से समझे कि बदल दिया। अब दोस्तों इसे यहाँ से अच्छे से एक बार वॉश, इसे ड्राई कर लेते हैं। ये हमारे पास दोस्तों एसएमडी मशीन है, इससे से ड्राई कर लेते हैं। ये देखिए सुखा लेंगे इसे, हर तरह हर जगह से सुखा लेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला मेथड आपको यही अप्लाई करना है। आपके पास पीसीबी क्लीनर है उससे भी कर सकते हो, लेकिन उससे होता क्या है वो काफ़ी ज़्यादा लग जाता है, लेकिन फिर भी अच्छे से साफ़ नहीं पता। लेकिन वाटर से हम दोस्तों अगर उसमें केमिकल वेमिकल मिला के कर लेते हैं तो उससे अच्छा साफ़ हो जाता है और दिक्कत भी नहीं आती है। तो ये देखिए पीसीबी हमारी बिल्कुल साफ़ होगी, कार्ड भी आपने देख लिया वही है, साइन सिग्नेचर विग्नेचर रेट वेट जो डली है सब कुछ वही है, हमें नहीं पता क्या है, आपके सामने बिल्कुल लाइव दिखा रहे हैं अब। तो कार्ड साफ़ हो गया, फाइनली एक बार और टेस्ट कर लेते हैं इसे। ये देख सकते हो जो ये है आपकी मेन आईसी, इसके आसपास थोड़ी बहुत गंदगी है, इसको अच्छे साफ़ कर लें, जो कि बिल्कुल कड़क हो रही है, जो गंदगी बिल्कुल कड़क हो रही है इसको थोड़ा सा साफ़ कर लेंगे, क्योंकि ये दिक्कत जब आती है जब दोस्तों हमारे काफ़ी समय तक सेटअप बॉक्स रखा रहता है। और जो चैनल पे नए हो प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर लो, बिल्कुल फ्री है, कोई पैसा चार्ज नहीं है, और वीडियो को लाइक कर लेना, आपके अच्छे से समझ में आ जाए तो। तो ये जो मेन आईसी होती है, ये फॉल्ट जो बनता है ये यहीं से बनता है। जो आपकी मेन आईसी होती है फॉल्ट के डेड का फॉल्ट यहीं से बनता है, क्योंकि रैम से भी कोई फॉल्ट का मतलब नहीं है और ईप्रोम से भी कोई फॉल्ट का, इस मतलब डेड का कोई मतलब नहीं है। ब्लैंक आ जाता है या जीरो वन कुछ तो डिस्प्ले पर आता। तो दोस्तों देखेंगे अभी यहाँ पे मेन सप्लाई को कनेक्ट कर लिया और डिस्प्ले को कनेक्ट कर लिया।
और इसमें 220 वोल्ट अवेलेबल है, लेकिन दोस्तों हमारे अभी भी कोई भी डिस्प्ले नहीं आई। कोई बात नहीं, अगला मेथड भी बताएंगे, हो जाएगा। ऐसा मत समझो कभी भी, ये मत समझो कि भाई हमने लिया और ये नहीं हुआ, हो जाएगा, सब होता है। हम भी कोई अंतर्यामी नहीं, लेकिन हम मेथड बता सकते हैं जो जो हम अप्लाई करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको अब आईसी देखनी है, आईसी गर्म कितनी हो रही है। अगर गर्म आपकी इतनी हो रही है कि हाथ लगाया नहीं जा रहा तो, तो दोस्तों आईसी का फॉल्ट है। अगर आपकी आईसी इतनी नरम सी हो रही है कि हाँ भाई हाथ लगाया जा रहा है और हमें लग रहा है कि आईसी नॉर्मल मोड में है, तो दोस्तों रिपेयर हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। अगर आईसी इतनी ओवर हीट हो रही है कि हाथ लगाया नहीं जा रहा, तुरंत ही ऑन कर दे, तो दोस्तों आईसी का फॉल्ट है। तो देखिए दोस्तों डिस्प्ले का और सप्लाई का कनेक्शन निकाल दिया। अब दोस्तों करेंगे एसएमडी मशीन से आईसी को रिप्लेस या दोस्तों आईसी को रिसोल्ड। तो ये पीसीबी स्टैंड हमने लिया आपके सामने, ठीक है, ये पीसीबी स्टैंड लिया और इसमें इसे फिट बिठा लेते हैं। तो हमें सबसे पहले इसमें क्या करना है, आपको सीधा मेन आईसी चेंज नहीं करनी, इस ई प्रोम जिसे मेमोरी आईसी बोलते हैं, आठ पिन की होती है मेमोरी आईसी, जिसमें हम दोस्तों सॉफ्टवेयर करते हैं। इसके सॉफ्टवेयर करते भी हैं, होते भी हैं उसके अंदर दोस्तों, जो अपना लोगो वोगो ये सर्चिंग वर्चिंग से वो चैनल वैनल होते हैं, मतलब एक मेमोरी ये केबी में होती है। तो दोस्तों इस मेमोरी को हम सबसे पहले यहाँ से रिमूव करके दूसरी न्यू रिप्लेस करके देखेंगे। ये आपको न्यू नहीं मिलेगी, मैं आपको बता देना चाहता हूँ, न्यू मिल जाती है लेकिन ब्लैंक मिलती है, ये आपको ओल्ड कार्ड में से ही निकाल लेनी है। तो ये देखिए ये जो मेमोरी आईसी है, इस पर हल्का सा आपको पहले फ्लक्स लगाना है और फिर आपको दोस्तों इसे चेंज करना है। तो मैं अभी इसको निकालता हूँ, 350 हीटिंग और थ्री नंबर एयर, तो इस हिसाब से आपको एसएमडी मशीन से निकालना है। दोस्तों कार्ड हो जाएगा रिपेयर, ऐसा नहीं है कि नहीं हो पाएगा। जो 90% दिक्कत बनती है ना कार्ड में, सब कुछ ठीक होने के बावजूद भी, सब कुछ ठीक हो जाने के बावजूद भी सेटअप बॉक्स नहीं ऑन हो रहा, तब ये फॉल्ट मैं बताऊंगा, बता रहा हूँ आपको, ठीक है ना। तो अब देखिए हमने दूसरे कार्ड की इप्रोम निकाल कर रख रखी थी, इसको लगाते हैं। इप्रोम के काफ़ी सारे नंबर होते हैं, तो दोस्तों आप सेम कार्ड में से ही निकाल के लगा सकते हो, डॉट देख करके, जिधर डॉट डॉट की तरफ, जिधर डॉट नहीं है वहाँ डॉट नहीं लगा, ठीक है। तो ये देख सकते हो हम इसे लगा लेते हैं। तो हमने यहाँ पे से दोस्तों इप्रोम को लगा दिया है। अब एक बार इसको चेक कर लेंगे, टेस्ट कर लेंगे, थोड़ा सा ठंडा हो जाने देंगे। ठंडा हो गया है, डिस्प्ले लगाएंगे और पावर सप्लाई लगाएंगे दोबारा से, ठीक है। अब देखिए जूम आउट कर लिया मैंने, डिस्प्ले लगाते हैं ये पावर सप्लाई लगाई, 220 वोल्ट इसमें कनेक्ट है, मेन लाइन आ रही है इसके अंदर। तो ये दोस्तों पहले डिस्प्ले लगा लेते हैं। डिस्प्ले लगाने का हमेशा याद रखना, जो वायर है बाहर की तरफ होनी चाहिए, अंदर की तरफ नहीं, तो डिस्प्ले सीधी है। अगर वायर अंदर की तरफ है तो डिस्प्ले आपकी उल्टी है, ये चीज़ याद रखना। बहुत से आपको कभी वीडियो के चक्कर में दोस्तों पागल बना दे कि इस तरह डिस्प्ले नहीं आ रही, ये नहीं आ रही, तो दोस्तों हम यहाँ बिल्कुल करेक्ट इन्फॉर्मेशन देते हैं। वायर बाहर की तरफ है तो पैनल सीधा है। तो ये देखिए दोस्तों हमने यहाँ पे लाइन दी, इसमें लाइन देने के बाद भी कार्ड ऑन नहीं हुआ ना, हमारा इप्रोम लगाने के बाद भी कुछ नहीं हुआ इसके अंदर। वोल्टेज चेक कर लेते हैं फिर से इप्रोम की और मेन आईसी की कि करेक्ट वोल्टेज जा रहे हैं नहीं जा रहे हैं। तो इप्रोम के पिन नंबर वन थ्री पॉइंट थ्री है और रेगुलेटर वाली देख लेते हैं, ये भी सही है। तो रेगुल वोल्टेज सभी ओके आ रही हैं। तो अब दोस्तों आपको करना क्या है मैं आपको बता देना चाहता हूँ। अब आपको मेन आईसी पे काम करना है। ओके तो करेंगे इसको दोस्तों। ये देखिए हमने कनेक्टर निकाल दिए दोनों। अब आपको दोस्तों फाइनल डिसीजन पे ले जाते हैं। तीसरा मेथड आपको अप्लाई करना है दोस्तों, ये जो आपकी मेन आईसी है, पहले इस पर आपको सोल्डरिंग फ्लक्स अप्लाई करना है। सोल्डरिंग पेस्ट बोलते हैं जिसे, जो उसको आपको चारों तरफ जो लेग लिखी हुई है चारों तरफ आपको अप्लाई करना है, ठीक है जी, अच्छे से, जैसे मैं यहाँ पे लगा रहा हूँ इस तरह से चारों तरफ, ये देख सकते हो। इस तरह से आपको अप्लाई कर लेना है। और फिर आपको एसएमडी मशीन को 380 हीटिंग और थ्री एयर पे इस तरह से आपको जब तक एसएमडी मशीन इस पे घुमानी है सारी पिनों पे, जब तक आपको लग जाए कि इसकी सभी पिनों पे अच्छे से सोल्डिंग मेल्ट हो चुकी है, पिघल चुकी है, ठीक है। उससे क्या होगा दोस्तों, आपकी जो आईसी है इसकी जितने पिनें होंगी जिस सोल्डरिंग हो जाएंगी फिर, क्योंकि एक दो पिन में अगर सोल्डिंग की दिक्कत बननी होगी तो सोल्डिंग हो जाएगी। तो देखिए दोस्तों आईसी बिल्कुल इतनी हो गई कि हिलने के लिए तैयार थी, तो इससे पहले हमने एसएमडी मशीन को हटा लिया, सभी पिनें दोबारा से यहाँ पे सोल्डिंग हो गई। आयरन से करते धीरे धीरे तो काफ़ी समय लग जाता, अब पिनें सारी निखर के आ गई हैं, तो सभी पिनों पे यहाँ पे सोल्डरिंग हो चुकी है। तो होता क्या है, जब काफ़ी समय बाद कार्ड हमारा लगा होता है तो एक दो पिन उसकी ड्राई सोल्ड हो जाती हैं और वो दोस्तों ओपन हो जाती हैं, और उसके अंदर कार्बन जाने की वजह से तो वो ब्रेक हो जाती हैं और फिर क्या होता है हमारा कार्ड डेड पड़ जाता है। और जब हमने ये मेथड अप्लाई करते हैं तो नब्बे परसेंट या पचानवे परसेंट चांसेस ये रहते हैं कि कार्ड आपका ऑन हो जाता है। सौ परसेंट में नहीं होता तो दोस्तों आपको आईसी चेंज करनी होती है। तो अब देखिए दोस्तों हम इसे यहाँ पे पीसीबी क्लीनर से इस पर स्प्रे करके अब इसे अच्छे से एक बार साफ़ कर लेते हैं। अब सारी आईसी की ये जो मेन आईसी ना, इसकी सारी पिनों पे सोल्डिंग हो गई है दोबारा से।
ठीक है, ये देखिए सारी पिनों पे अच्छे से सोल्डिंग हो चुकी है। अब इसको सेट को ऑन करने की कोशिश करेंगे, ऑन करेंगे पूरा, ठीक है। बहुत अच्छे से सोल्डिंग हो गई है, कोई दिक्कत नहीं आई, कोई परेशानी नहीं आई, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन अगर आप मेथड अप्लाई ये करोगे जैसे हम बता रहे हैं आपको, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे थोड़ा बहुत जो है मॉइस्चर साफ़ कर लेते हैं हम मशीन से। ये देखिए जैसे मैं कर रहा हूँ, जल्दी जल्दी क्रिस्टल के आसपास भी थोड़ी हीट मार लेंगे। ये देखिए, ठीक है। इतना ही करने के बाद जितनी भी और देखिए थोड़ी सी एक हार्ड गंदगी और जमी हुई है। आईसी दोस्तों काफ़ी ज़्यादा हीट हो चुकी है। जब तक आपको कार्ड को नहीं चलाना, जब तक आपकी आईसी जो नॉर्मल मोड में ना जाए। अगर आप ओवर हीट पे ही चलाते हो तो दिक्कत क्या हो सकती है, आपका सेट डेड हो सकता है। ये चीज़ याद रखनी है, ठीक है ना। ये कुछ पॉइंट्स होते हैं जिन्हें आपको संभल के काम करना होता है। तो आईसी नॉर्मल हो जाए तभी आपको दोस्तों वर्क करना है इस पर। अगर आप इसे ओवर हीट पे ही ऑन करोगे तो दोस्तों आईसी शॉर्ट हो सकती है या आपकी आईसी दोस्तों फेलियर हो सकती है। तो आईसी ठंडा होने का इंतज़ार करेंगे। आईसी ठंडी हो रही है। इतने जो एंटीने के पिन के पास पे यहाँ पे पेस्ट जमा हुआ है, इसको थोड़ा साफ़ कर लेते हैं। पेस्ट जमा हुआ है, ये ब्रश से नहीं साफ़ हुआ, कोई बात नहीं, इसको भी अच्छे साफ़ कर लेंगे और अभी चेक करेंगे। दोस्तों जो सीखने के इच्छुक रहते हैं काम, वो पूरा समय देते हैं वीडियो में हमारी। जो दोस्तों सीखने के इच्छुक ही नहीं आते दोस्तों, वो एक डेढ़ दो मिनट की देखी बैक चले गए। ये लुल्लू पंछी वाली वीडियो पसंद आती है, फिर एक्सपेरिमेंट एक्सपेरिमेंट की ये हंसने हंसाने कार्टून वाली। दोस्तों इन चीज़ों में कुछ ना का समय वेस्ट मत करो। अगर वाकई में काम सीखना है तो वीडियो को पूरा देखा करो और हमसे सवाल जवाब क्या करो, तो हम उसका कमेंट का रिप्लाई करते हैं और आपको प्रॉपर सिखाते हैं। तो ये देखिए सप्लाई लगाई, डिस्प्ले लगाई, यही कार्ड आपके सामने प्रॉपर ऑन हो चुका है, देख सकते हो बिल्कुल प्रॉपर। देखिए जीरो चालीस के यहाँ पे नंबर भी आ चुका है। तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कर दो, आपके लिए मेहनत करके इतनी अच्छे से वीडियो बनाई, आपको पूरा समझाया, आपको वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट में जरूर बता दें। और कार्ड हमारा चल के बिल्कुल रेडी है, सेटअप बॉक्स दे देंगे, अपना सौ डेढ़ सौ रुपये सर्विस चार्ज ले लेंगे। Thank you for watching this video. जय हिंद।